Hello students, let's discuss your another topic that is debt securitization. Let's proceed. हाँ जी, तो डेट सिक्योरिटाइजेशन क्या होता है? देखो बच्चों, जब भी से एग्जांपल मुझे पैसों की ज़रूरत है, ठीक है, तो मेरे पास एक ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है, क्या बैंक से लोन ले सकती हूँ मैं, या फिर एक कंपनी अगर उसे पैसों की ज़रूरत है उसके पास भी एक ऑल्टरनेटिव है कि वो बैंक से लोन ले सकता है। But what about commercial banks? कभी भी किसी बैंक को पैसों की ज़रूरत है तो उसके पास भी एक ऑल्टरनेटिव होता है, that is called debt securitization. अब डेट सिक्योरिटाइजेशन का मीनिंग क्या है? डेट सिक्योरिटाइजेशन का मतलब है जब एक बैंक जो है अपने रिसीवेबल्स को कन्वर्ट करता है मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ में। मतलब जब एक बैंक अपने इलिक्विड एसेट्स को कन्वर्ट करता है लिक्विड फॉर्म में, उसको डेट सिक्योरिटाइजेशन कहते हैं। आ, इसको हम एक एक एग्जाम्पल से समझते हैं, then आपको जो मीनिंग है वो क्लियर हो जाएगा। तो एग्जाम्पल में मैं ले रही हूँ प्रोसेस क्या है सिक्योरिटाइजेशन का, तो उसकी हेल्प से आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो से एग्जाम्पल मुझे लोन की ज़रूरत थी, ठीक है, तो मैं किसके पास जाऊंगी? बैंक के पास जाऊंगी, ठीक है। यहाँ पे I am a borrower, ठीक है, मैं कौन हूँ? बोरोवर हूँ। पैसों की ज़रूरत थी, बैंक के पास गई, ठीक है। और ये ओरिजिनेटर सिक्योरिटाइजेशन के प्रोसेस में बैंक को क्या कहेंगे? ओरिजिनेटर, ठीक है। तो this is bank, ठीक है। तो मैं, मुझे लोन की ज़रूरत थी, बैंक के पास गई, तो बैंक ऐसे तो लोन नहीं प्रोवाइड करेगा। बैंक मुझसे क्या मांगेगा? बैंक कहेगा भाई कोई प्रॉपर्टी है मोर्टगेज करने के लिए तो बताइए, तभी मैं लोन दूंगा। तो से एग्जांपल मेरे पास एक लैंड पड़ी थी और मैं उसको क्या कर देती हूँ, मोर्टगेज कर देती हूँ बैंक के पास, ठीक है। अब मोर्टगेज कैसे करते हैं? बैंक को मैं क्या दे दूँगी, उसकी टाइटल डीड जो है वो मैं बैंक को प्रोवाइड कर दूँगी। टाइटल डीड मतलब लैंड की रजिस्ट्री के पेपर्स, ठीक है। तो मैंने क्या किया, बैंक को उस टाइटल डीड को प्रोवाइड कर दिया। बैंक क्या करेगा आगे, उस टाइटल डीड, उस लैंड की जो है वो वैल्यूएशन करवाएगा। बैंक ने देखा भाई ये जो लैंड है उसकी वैल्यूएशन करवाई और देखा लैंड की वैल्यू कितनी है, दस लाख रुपए।
एक चीज़ याद रखनी है, बैंक जब भी वैल्यूएशन कराता है तो प्रॉपर्टी की जितनी वैल्यू है उतना लोन प्रोवाइड नहीं करता। बैंक ने क्या किया, कुछ मार्जिन जो है रखा। से एग्जांपल बैंक की पॉलिसी है कि वो ट्वेंटी परसेंट मार्जिन रखता है, तो दस लाख का बीस परसेंट, दो लाख रुपए मार्जिन रखा बैंक ने और आठ लाख का लोन जो है वो मुझे प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। अब आठ लाख का मुझे लोन मिल गया और मेरी जो टाइटल डीड है वो बैंक के पास पड़ी है, ठीक है। तो this loan is called secured loan. Secured loan क्यों कहते हैं? क्योंकि मैंने जो है अपनी टाइटल डीड जो है, जो मेरे लैंड के पेपर्स हैं, रजिस्ट्री पेपर्स, वो किसको दे दिए? बैंक को दे दिए। तो एक तरह से बैंक के पास ये सिक्योरिटी है। बट सिक्योरिटाइजेशन में आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो लोन है वो हमेशा सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस में, सिक्योरिटाइजेशन में सिक्योर्ड नहीं होते। It can also be unsecured loan, जैसे कि क्रेडिट कार्ड्स, ठीक है। अब क्या किया, बैंक से मैंने लोन ले लिया। ऐसे ही बहुत सारे बोरोवर्स आएँगे और लोन लेंगे और अपनी टाइटल डीड्स किसको देंगे? बैंक के पास, बैंक को देंगे। और बैंक क्या करेगा, उन टाइटल डीड्स को कहाँ पे रख लेगा? एक सेफ लॉकर में रख लेगा। अब ये अगर मैं बोलूँ this group of title deeds are called mortgage pool, तो आपको याद रखना है कि ये जो टाइटल डीड्स जो कि मैंने बैंक को प्रोवाइड किए हैं और बहुत सारे बोरोवर्स ने बैंक को प्रोवाइड किए हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं? मॉर्टगेज पूल, ठीक है। तो ये सभी को बोलेंगे मॉर्टगेज पूल। और आपको एक चीज़ और याद रखनी है, ये मॉर्टगेज पूल क्या है? इलिक्विड। इलिक्विड है। ये प्रॉपर्टी के पेपर्स जो हैं वो बैंक के लिए क्या है? इलिक्विड फॉर्म में है, कैश की फॉर्म में नहीं है। तभी कहते हैं कि सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस में हम इलिक्विड सिक्योरिटीज़ को कन्वर्ट करते हैं लिक्विड फॉर्म में, ठीक है। तो अब ये मोर्टगेज पूल जो है वो इलिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। अब देखो, अगर हम बहुत सारे लोगों ने क्या किया, बैंक से लोन ले लिया, ओके डन है, बट और बोरोवर्स अगर बैंक के पास आ जाते हैं तो अब बैंक के पास इतना कैश तो पड़ा नहीं होगा कि सबको लोन दे दे। अब बैंक इस केस में क्या करेंगे, बैंक कभी भी किसी कस्टमर को खोना नहीं चाहेंगे, वो नहीं, बैंक कभी नहीं चाहेंगे कि मेरे पास कोई कस्टमर लोन लेने के लिए आ रहा है और मैं लोन नहीं दे पा रहा, क्यों? ये तो मेन इनकम है बैंक की, है ना। तो बैंक क्या करते हैं? बैंक के पास फिर एक ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है। That alternative is कि बैंक क्या करेंगे, एक स्पेशल पर्पस व्हीकल जो है वो अपॉइंट करेंगे, जिसे कि स्पेशल डिस्टिंक्ट एंटिटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो बैंक ने अपॉइंट किया S P V. S P V is also called, यहाँ पे देखिए एस पी वी लिखा है, बट आपको याद रखना है कि एस पी वी को और क्या कहते हैं, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज, ठीक है। S P Vs are also called asset reconstruction company. और हमारे यहाँ पे अगर एक एग्जांपल दूँ एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का, that is ARCIL, A R C I L. India में ये कंपनी है जो कि एस पी वी का काम करती है, मतलब एक एस पी वी है ये। The full form is asset reconstruction company of India limited, ठीक है। अब ये एस पी वी का काम क्या होगा? बैंक ने एस पी वी तो अपॉइंट कर लिया, ये स्पेशल डिस्टिंक्ट एंटिटी अपॉइंट कर ली, ये क्या करेगी, जितने भी बैंक के का जो मोर्टगेज पूल है, ये जो टाइटल डीड्स है, उसको क्या कर लेगी, ये परचेज कर लेगी, ठीक है। अब बैंक के टाइटल डीड्स को परचेज कर लिया, मोर्टगेज पूल को इसने परचेज कर लिया। अब परचेज़ करने के बाद इसका काम क्या होगा, उस मोर्टगेज पूल को इसने एनालाइज करना है, उसका एनालिसिस करना है। क्या, कैसे एनालिसिस करेगी, देखेगी भाई कौन सा लोन की कितनी ड्यूरेशन है या हर लोन से रिकवरी के चांसेस कितने हैं, ठीक है। अब एस पी वी ने ये देख लिया, उसके बाद एस पी वी क्या अपॉइंट करती है, उसके लिए ज़रूरी है एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को अपॉइंट करना, ठीक है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी अपॉइंट करेगी एस पी वी, ठीक है। जैसे कि क्रिसिल है हमारे इंडिया में, जो कि एक जानी मानी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, ठीक है। ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या करेगी, कुछ फीस चार्ज करेगी एस पी वी से, और ये जो सिक्योरिटीज़ है, सॉरी ये जो हम कह सकते हैं मोर्टगेज पूल है, इसके ऊपर क्रेडिट रेटिंग करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, मोट इस मोर्टगेज पूल की बैकिंग के ऊपर क्या किया एस पी वी ने, बॉन्ड्स इशू कर दिए, ठीक है। बैकिंग के ऊपर मतलब कि बॉन्ड्स इशू कर दिए एस पी वी ने। अगर बॉन्ड्स, अब इन्वेस्टर बॉन्ड खरीदने से पहले देखेगा मुझे इंटरेस्ट या प्रिंसिपल वापस आ जाएगा कि नहीं, ठीक है। तो उसके पीछे हम wish S P B, S P V विश्वास दिलाएगा कि इसके पीछे क्या है, हमारे पास मोर्टगेज पूल अवेलेबल है, हम आपको इंश्योर करते हैं कि आपका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट जो है आपको वापस मिल गए, मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एस पी वी ने इशू कर दिए बॉन्ड्स, ठीक है। और क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या करेगी, इन बॉन्ड्स के ऊपर जो है क्रेडिट रेटिंग देगी कि कौन से बॉन्ड्स ऐसे हैं जिसके ऊपर फुल चांसेस हैं, मतलब जो कि मोर्टगेज्ड बैक्ड हैं और जिनके जिनके ऊपर रेटिंग अच्छी होगी उन बॉन्ड्स के ऊपर। इसका मतलब उन बॉन्ड्स के ऊपर तो उन्हें इन्वेस्टर्स को इजीली रिटर्न और प्रिंसिपल मिल जाएगा। जैसे कुछ बॉन्ड्स होंगे जो कि ट्रिपल ए रेटेड होंगे, ट्रिपल ए रेटेड जो कि रेटिंग किसने दी है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने। कुछ बॉन्ड्स होंगे जो कि डबल ए रेटेड होंगे, कुछ बॉन्ड्स होंगे जो कि सिंगल ए रेटेड होंगे, ठीक है। तो अब ये बॉन्ड्स जो ये जो रेटिंग की है ये किसने की है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने। और ये रेटिंग हमें क्या बता रही है, ये रेटिंग हमें ये बता रही है कि अगर ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स हैं, यहाँ पे इन्वेस्टर्स के ऊपर को, मतलब इन्वेस्टर्स को किसी तरह का रिस्क नहीं फेस करना पड़ेगा, इनसे इन इन बॉन्ड्स के ऊपर उन्हें ईजिली इंटरेस्ट और प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर आप एक इन्वेस्टर जो है वो देखेगा भाई रिस्क कितना लेना चाहता है। अगर से एग्जांपल मैं इन्वेस्टर हूँ, मैं बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहती, तो मैं बिल्कुल ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स को परचेज़ कर लूँगी। पर एक चीज़ याद रखनी है, अगर ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स खरीद रहे हैं तो उनके ऊपर इंटरेस्ट रेट जो है वो सिंगल ए रेटेड बॉन्ड से क्या होगा, कम होगा, क्योंकि यहाँ पे रिस्क फैक्टर इन्वॉल्व नहीं है। अगर डबल ए रेटेड बॉन्ड्स खरीद रहे हैं तो यहाँ पे इंटरेस्ट जो है वो एक मॉडरेट सा होगा, और अगर सिंगल ए रेटेड बॉन्ड खरीद रहे हैं तो risk factor triple A rated bond से हाई होगा। बट यहाँ पे अगर रिस्क हाई है तो इंटरेस्ट रेट भी इनके ऊपर क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। उसके बाद अब क्या करेंगे लोग जो हैं इन बॉन्ड्स के लिए सब्सक्राइब करेंगे, इन बॉन्ड्स को परचेज़ करेंगे, और इन बॉन्ड्स से आने वाला जो पैसा है वो एसपीवी क्या करेगा, एसपीवी आगे बैंक को लौटा देगा, ठीक है। तो बैंक को पैसा चाहिए था तभी तो उसने एसपीवी अपॉइंट किया है ना। और एसपीवी ने क्या किया, बॉन्ड्स इशू कर दिए। बॉन्ड्स इशू करके जो पैसा आया वो आगे उसने क्या किया, बैंक को प्रोवाइड कर दिया। तो यहाँ पे जो बैंक का जो पर्पस था वो क्या हो गया, फुलफिल हो गया। उसकी जो प्रॉब्लम थी वो क्या हो गई, सॉल्व हो गई। बट एक चीज़ याद रखनी है, यहाँ पे हर पर्सन की इनकम क्या है, हर पार्टी की इनकम क्या है। देखिए मैं बोरोवर हूँ, मैं बैंक से लोन ले रही थी, तो यहाँ पे बैंक जो है मेरे ऊपर इंटरेस्ट कितना चार्ज करेगा, दस से बारह परसेंट, ठीक है। वही आगे एसपीवी जो है वो कितना इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा बैंक से? It varies from eight to twelve percent, है ना। तो उसके बाद इन्वेस्टर, इन्वेस्ट एसपीवी जो है वो अ, अ, कितना इंटरेस्ट जो है वो देगा इन्वेस्टर को, that varies from six to seven percent. तो ये क्या है, इन सबने अपना थोड़ा थोड़ा जो मार्जिन है वो रख लिया है, ठीक है। This is the process of securitization. अब समझते हैं मीनिंग क्या है। तो सिक्योर, अच्छा एक और चीज़ याद रखनी है, आ, देखिए अभी जो बॉन्ड्स इशू किए हैं ये पब्लिक इशू, एसपीवी ने ये जो बॉन्ड्स इशू किए हैं, अगर ये पब्लिक इशू हैं तो आपको याद रखना है कि there are some regulations और गाइडलाइंस जो कि सेबी ने दी है। अगर आप सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस में बॉन्ड्स को क्या करते हैं, इशू करते हैं, और वो गाइडलाइंस कहाँ पे दी हैं, SEBI public offer and listing of securitised debt instrument regulation 2008। तो यहाँ पे वो क्या कहता है, यहाँ पे कहता है कि अगर एसपीवी बॉन्ड्स को इशू कर रही है तो सबसे पहले याद रखना है that securities should be in the form of demat, demat form में होनी चाहिए, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में वो सिक्योरिटीज़ होनी चाहिए, फिजिकल फॉर्म में नहीं होनी चाहिए। सेकंड जो हम कह सकते हैं गाइडलाइन जो सेबी ने इशू की है, that guideline is कि ये जो बॉन्ड्स इशू कर रही है एसपीवी या ये जो सिक्योरिटीज़ एसपीवी ने इशू की हैं, तो ये मैंडेटरी है कि उन, उन सिक्योरिटीज़ की जो लिस्टिंग है वो कहाँ पे होनी चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में होनी चाहिए। तीसरी रेगुलेशन ये दी कि इन सिक्योरिटीज़ के ऊपर क्रेडिट रेटिंग ज़रूर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने क्या किया था, इन बॉन्ड्स को कैटेगराइज किया था, जैसे कि triple A rated bonds, double A rated bonds, single A rated form bonds, ठीक है। फोर्थ गाइडलाइन ये है कि ये जो आप बॉन्ड्स इशू कर रहे हैं या ये जो आप सिक्योरिटीज़ इशू कर रहे हैं, this this issue shall not remain open for more than thirty days. तो आपको सिर्फ इस इशू को तीस दिन तक ही आप ओपन रख सकते हैं, जितनी सब्सक्रिप्शन आ गई ठीक है, ठीक है। आगे चलते हैं अब मीनिंग की तरफ। तो मीनिंग क्या है सिक्योरिटाइजेशन का, चेक कीजिए। सिक्योरिटाइजेशन ऑफ डेट और एसेट रेफर्स टू the, यहाँ पे एसेट क्यों लिखा, यहाँ पे एसेट इसलिए लिखा क्योंकि ये जो लोन्स हैं, देखिए बैंक ने मुझे लोन दिया, ठीक है, तो मैं क्या बन गई बैंक की, डेटर, और डेटर जो है वो बैंक के क्या हैं, एसेट हैं, ठीक है। तो सिक्योरिटाइजेशन ऑफ डेट और asset refers to the process of liquidating the illiquid and long term assets. ठीक है, तो आपने क्या किया सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस में? बैंक ने इलिक्विड एसेट्स को कन्वर्ट किया लिक्विड फॉर्म में। कैसे? इलिक्विड एसेट क्या थे? टाइटल डीड्स, जो रजिस्ट्रीज रजिस्ट्री मिली थी लैंड की, वो इलिक्विड फॉर्म में थी बैंक की, बैंक के पास, पर उसको उसने किसमें कन्वर्ट कर दिया? लिक्विड फॉर्म में। लिक्विड फॉर्म में कैसे? उसने क्या किया एसपीवी ने? मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ इशू कर दी। और ये मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ किस फॉर्म में? Marketable securities are liquid form. लोग जो हैं इन मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ को परचेज़ करते हैं, बॉन्ड्स पर को परचेज़ करते हैं और आगे एसपीवी को पैसा देते हैं। तो यहाँ पे सिक्योरिटाइजेशन में क्या होता है कि इलिक्विड एसेट्स को हम लिक्विड एसेट्स में क्या करते हैं? कन्वर्ट करते हैं। I hope meaning is clear to you. आगे चलते हैं कि कौन-कौन सी पार्टीज़ जो हैं वो इन्वॉल्व्ड हैं सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस में। तो सबसे पहला है ओरिजिनेटर। ओरिजिनेटर मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ओरिजिनेटर वो जो कि क्या दे रहा है, लोन प्रोवाइड कर रहा है। इस केस में अगर मैं देखूं सिक्योरिटाइजेशन में तो बैंक या नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज जो हैं वो क्या आ, कौन सा काम करती हैं? ओरिजिनेटर का काम करती हैं। Next is your special purpose vehicle. Special purpose vehicle को किसने अपॉइंट किया था? बैंक ने अपॉइंट किया था। इसका काम क्या होता है? आ, ये सिक्योरिटीज़ को इशू करता है। ठीक है, तो कैसे इशू करता है कि आ, इसका मेन काम क्या था कि इसने ये जो लोन्स थे उसको क्या किया था? कैटेगराइज किया था, उसको एनालाइज किया था कि कौन से ऐसे लोन्स हैं जो कि रिकवरेबल हैं आ, या किस में एनपीए होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और इसने क्रेडिट रेटिंग एजेंसी अपॉइंट की। उसके बाद इसने क्या किया था, एसपीवी ने मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ को इशू किया था। Next is investment bank. तो इन्वेस्टमेंट बैंक कौन है? A body that is responsible for conducting the documentation work. जितना भी डॉक्यूमेंटेशन वर्क होगा वो कौन करेगा? इन्वेस्टमेंट बैंक। ठीक है। Next is credit rating agencies. Credit rating agency का काम क्या था कि ये जो सिक्योरिटीज़ इशू हुई हैं उसके ऊपर क्या देना, रेटिंग प्रोवाइड करना। जैसे हमारे एग्जाम्पल में क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने क्या किया था, रेटिंग प्रोवाइड की थी बॉन्ड्स के ऊपर, triple A rated bonds, double A rated bonds and single A rated bond. Next is insurance company और अंडरराइटर। देखिए अब भाई कंपनी ने क्या किया था, कंपनी ने एसपीवी ने, एसपीवी ने क्या किया था, बॉन्ड्स इशू कर दिए थे। अब देखिए एक सेबी क्या कहता है? सेबी कहता है कि अगर आप लिस्टिंग कर रहे हैं अपनी सिक्योरिटीज़ की तो जितनी भी सिक्योरिटीज़ आप इशू कर रहे हैं तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आपको एक अंडरराइटिंग कंपनी को अपॉइंट करना पड़ेगा। मतलब एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जब भी सिक्योरिटीज़ को इशू करती है सिक्योरिटाइजेशन के केस में तो हमने बोला, सेबी ने बोला है it should be listed in stock exchange. और सेबी ये भी कहता है कि अगर सिक्योरिटीज़ स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक अंडरराइटिंग कंपनी को अपॉइंट करना पड़ेगा। अब ये अंडरराइटिंग कंपनी क्या करती है, ये ये देखती है कि अगर ये जो बॉन्ड्स उसने इशू किए हैं, जिस कंपनी ने इशू किए हैं, अगर वो अंडर सब्सक्राइब्ड रहे तो अंडरराइटिंग कंपनी क्या करेगी, जो रिमेनिंग जो सिक्योरिटीज़ हैं, मतलब जो बॉन्ड्स जो हैं लोगों ने नहीं खरीदे, उसको क्या करेगी, परचेज कर लेगी ये underwriting company. Next is obligator. Obligator कौन है? डेटर, जिसने लोन लिया। Next is prospective investor. Prospective investor वो पर्सन जिसने क्या किए, बॉन्ड्स को जिसने परचेज कर लिया, ठीक है, और उसको क्या मिलेगा इसके ऊपर, इंटरेस्ट जो है इन बॉन्ड्स के ऊपर मिलेगा। I hope कि सिक्योरिटाइजेशन आपको क्लियर हो गया है।